नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. NCB के द्वारा गिरफ्तार किए गए aryan khan को लेकर आर्थर रोड जेल से एक अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि पिछले काफ़ी टाइम से कोविड 19 की वजह से जेल में किसी से भी किसी भी कैदी से घर वालों को मिलने से मना किया गया था, लेकिन इसी हफ्ते ये नियम जो है हटा दिया गया है और सारे के सारे घर वालों को जो है फिजिकली मिलने दिया जा रहा है। इसीलिए कुछ दिन पहले ही shahrukh khan जो है वो पहुँचे थे aryan khan से मिलने और उन्होंने aryan khan से मुलाकात की, जिसके बाद पता चला कि aryan khan की हालत जो है आर्थर रोड जेल में बहुत ज़्यादा ख़राब है और आए दिन ये अपडेट आती रहती है कि aryan khan ने काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा रखा है, वहाँ पे वो सही से ना खाना खा रहे हैं ना ही टॉयलेट का यूज कर रहे हैं, जिसको लेकर जेल अथॉरिटी के द्वारा भी इस पर जो है कहीं ना कहीं से चिंता जताई गई है। इसके अलावा अभी आपको बता दूं कि इन्हीं सब चीज़ों के बीच में shahrukh khan की मैनेजर पूजा जो हैं वो अभी-अभी आर्थर रोड जेल में पहुंच चुकी हैं और वो जो है आर्थर रोड जेल में aryan khan से मिल-, मुलाकात करने के लिए पहुंची हैं। साथ में आपको बता दूं कि आखिरकार ये मुलाकात हुई क्यों, आखिरकार क्या वजह है जिसकी वजह से shahrukh khan ने अपनी मैनेजर को भेजा है वहां पे, तो इसको लेकर भी अपडेट आ रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से लगातार aryan khan की हालत जो है काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रही है, क्योंकि उनको आर्थर रोड जेल में कोई भी वीआईपी सुविधा नहीं दी गई है। मतलब कि जैसे कि एक आम कैदी को रखा जाता है, सेम उसी तरह से aryan khan को भी रखा गया है। इसीलिए जो है अब आर्यन, aryan khan के, shahrukh khan की मैनेजर जो है aryan khan से मिलने पहुंची है और उनके द्वारा कोशिश की जाएगी कि aryan khan को थोड़ा सा वहां पर साहस दिया जाए। बाय the way, public की तरफ से लगातार डिमांड की जा रही है कि aryan khan को जमानत पर नहीं छोड़ा जाना चाहिए। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।